हैं। सबसे पहले तो जो पहला लेसन था उसमें हमने इसमें इशारा एंड मुशारुन इलैह को सीखा था। इसमें इशारा और मुशारुन इलैह किसे कहते हैं, ठीक है। इसमें इशारा यानी डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन, जिससे हम किसी चीज़ को डेमोन्स्ट्रेट करते हैं, किसी चीज़ की तरफ इशारा करते हैं, उसे इसमें इशारा कहते हैं। इसमें इशारा की तारीफ यानी डेफिनेशन, जिस इसम से, जिस लफ्ज़ से हम किसी चीज़ की तरफ इशारा करते हैं उस लफ्ज़ को या उस इस्म को हम इसमें इशारा या तो पास होगा या तो दूर होगा। अगर पास की चीज़ चीज़ों की तरफ इशारा कर, करते हैं हम उस इसमें इशारा से, तो उसे इसमें करीब कहेंगे। करीब के माना नज़दीक, ठीक है। और दूर की तरफ जिस डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन से, जिस इसमें इशारा से हम इशारा करते हैं उसे क्या कहेंगे? इसमें इशारा बईद, ठीक है। याद रखेंगे डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन यानी इसमें इशारा, जिससे हम किसी, जिस लफ्ज़ या इसम के ज़रिए से हम किसी भी चीज़ की तरफ इशारा करते हैं उसे इसमें इशारा कहते हैं, ठीक है। और उसकी दो किस्में हो गई, इसमें इशारा करीब और इसमें इशारा बईद, ठीक है। पास की तरफ जिस इसमें से हम इशारा करते हैं उसे इसमें इशारा करीब, और दूर की तरफ जिस लफ्ज़ से हम इशारा करते हैं उसे इसमें इशारा बईद कहते हैं, ठीक है। दूसरी बात यह है कि जिस चीज़ की तरफ हम इशारा करते हैं उसको, उस टर्म को कहते हैं मुशारुन इलैह। जिस चीज़ की तरफ हम डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन की के ज़रिए यानी हाजा, हाजी, जालिका, तिलका, दिस और दैट के ज़रिए से हम जो इशारा करते हैं, तो जिस चीज़ की तरफ हम इशारा कर रहे हैं उसे मुशारुन इलैह कहेंगे, ठीक है। अब उसकी दो कंडीशन होगी, या तो उस पर अलिफ लाम होगा या अलिफ लाम नहीं होगा, ठीक है। अगर अलिफ लाम नहीं होगा, अगर अलिफ लाम नहीं होगा जिस चीज़ की तरफ हम इशारा कर रहे हैं तो वो डायरेक्ट क्या कहते हैं, प्रेडिकेट बन जाएगा। अगर अलिफ लाम नहीं होगा मुशारुन इलैह पे तो वो डायरेक्ट प्रेडिकेट यानी खबर बन जाएगा, ठीक है। और वो हाजा या हाजिही या जालिका तिलका क्या बन जाएगा, सब्जेक्ट यानी मुब्तदा बन जाएगा। लेकिन अगर जिस चीज़ की तरफ हम इशारा कर रहे हैं उस पर अलिफ लाम दाखिल है, उस पर अलिफ लाम एडेड है, ठीक है, जस्ट एक मिनट, जैसे इस लेसन में तो नहीं नहीं दिया हुआ है, यानी जिस चीज़ की तरफ हम इशारा कर रहे हैं अगर उस पर अलिफ लाम लगा हुआ है तो अब वो डायरेक्ट प्रेडिकेट यानी खबर नहीं बनेगा, बल्कि वो इन डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन यानी इसमें इशारा से मिल करके क्या बनेगा, सेंटेंस का हाफ पार्ट बनेगा। सेंटेंस का हाफ पार्ट यानी सिर्फ सब्जेक्ट बनेगा, या फिर ऐसा हो सकता है कि सिर्फ प्रेडिकेट बनेगा। अगर सब्जेक्ट बन रहा है तो इस सब्जेक्ट के लिए अलग से प्रेडिकेट यानी खबर लाने की जरूरत होगी, ठीक है। जैसे इसी मिसाल में हम देख लेते हैं, हाजा कलमुन लिखा हुआ है, ठीक है, तो कलमुन पे अलिफ लाम नहीं लगा हुआ है, तो ये डायरेक्ट कलमुन जो है खबर यानी प्रेडिकेट बन जाएगा और ये हाजा सब्जेक्ट बन जाएगा, ठीक है। हाजा कलमुन, यह एक कलम है, ठीक है, है इसमें लगेगा, यह एक कलम है, ठीक है, इसमें लगेगा, तो ये कंप्लीट सेंटेंस हुआ। लेकिन अगर इसी पे हम इस कलम के शुरू में अलिफ लाम लगा देते हैं और कहते हैं हाजल कलमु, तो उसका तर्जमा होगा यह कलम, ठीक है, और वो जुमला नाकिसा यानी इनकम्प्लीट सेंटेंस होगा। और इनकम्प्लीट सेंटेंस जो होता है वो सिर्फ सब्जेक्ट बना करता है या फिर सिर्फ प्रेडिकेट बना करता है। इनकम्प्लीट सेंटेंस, इनकम्प्लीट यानी हाजल कलमु जो है इनकम्प्लीट है, ये हाफ पार्ट है, सिर्फ सब्जेक्ट पार्ट है, हाजल कलमु यह पेन, ठीक है। कैसा है कलम उसके बारे में अलग से खबर लाने की जरूरत पड़ेगी, ठीक है। तो इसे हम अच्छी तरीके से समझ लिया कि अगर अलिफ लाम नहीं रहेगा तो डायरेक्ट खबर बनेगा, अलिफ लाम होगा तो मुशारुन इलैह बनेगा, ठीक है। जैसे हाजा कलमुन, यह एक कलम है, हो गया कंप्लीट सेंटेंस। लेकिन अगर इस कलम पे अलिफ लाम लगा होता तो हाजल कलमु, यह कलम, ठीक है, कैसा है उसके बारे में फिर हमको अलग से लाना पड़ता अहमरु, हाजल कलमु अहमरु, यानी यह पेन लाल है, या फिर अखजरु, यह पेन हरा है, या फिर अजवदु, यह पेन उम्दा है, ठीक है। कुछ भी आप सिफत ला सकते हैं, खबर ला सकते हैं। तो ये हो गया कंप्लीट। इसमें ट्रांसलेट की जहाँ तक बात है तो आप रिकॉर्डेड वीडियो में जा करके देखेंगे, इसमें कुछ भी नहीं है, बिल्कुल आसान है। दूसरी बात कि कुछ ऐसे इसमें जैसे आमीनतु आपको दिख रहा नीचे, आमीनतु, ठीक है, इस पे दो पेश नहीं है यानी तनवीन नहीं है, ठीक है। तो मैंने बताया था कि औरतों के नाम पे तनवीन नहीं आता, औरतों के नाम पे तनवीन नहीं आता, ठीक है। नीचे लिखा हुआ है, यहाँ तलबा को ये बताया जाए कि जिस लफ्ज के आखिर में गोल ता हो उसके लिए हाजिही और तिल का इस्तेमाल होता है, क्योंकि गोल ता जिस नाम के साथ लगा होता है वो मुअन्नस होता है, और मुअन्नस की तरफ जब हम इशारा करेंगे तो मुअन्नस डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन का इस्तेमाल करेंगे, लाइक हाजिही और तिलका, नॉट हाजा और जालिका, ठीक है। ये हो गया कंप्लीट इस लेसन का जो मेन थीम था।
अब हम आगे चलते हैं। तर्जमा में कुछ नहीं है, अगर कोई किन्हीं को अगर कोई प्रॉब्लम है कोई वर्ड मीनिंग का तो आप चैट बॉक्स में लिखें, मैं बताता जाऊंगा, ठीक है। दूसरे लेसन में है ज़मीर शख्सी यानी पर्सनल प्रोनाउन, लाइक अना, नहनु, अंत, अंतुमा, अंतुम, अंति, अंतुमा, अंतुन्ना, हुआ, हुमा, हुम, हिया, हुमा, हुन्ना, ठीक है। पर्सनल प्रोनाउन, पर्सनल प्रोनाउन मतलब जो मुतय्यन शख्स के लिए इस्तेमाल होता है, ठीक है। जैसे अना, अना के माने मैं, मैं एक मर्द या एक औरत। अना जो है वाहिद मुतकल्लिम है, फर्स्ट पर्सन सिंगुलर फॉर्म है, मेल एंड फीमेल दोनों के लिए, ठीक है। अना के माने मैं, आई। नहनु के माने हम दो मर्द या हम दो औरतें या हम सब मर्द या हम सब औरतें, ठीक है। नहनु जो इस्तेमाल होता है दो मर्दों के लिए या दो औरतों के लिए या सब मर्दों के लिए या सब औरतों के लिए, ठीक है। ये हो गया। नहनु जो है प्लूरल फॉर्म है, फर्स्ट पर्सन का प्लूरल फॉर्म है। तो I and we, I and we ये फर्स्ट पर्सन है। आई जो है यानी अना जो है सिंगुलर फॉर्म है और नहनु जो है प्लूरल फॉर्म है, ठीक है। उसके बाद हम आ जाते हैं सेकंड पर्सन पे, यानी यू को डिनोट करने के लिए अरबी में छह ज़मीर आती है। कितने? छह। अंता, एक मिनट, हाँ, अंता, अंती, अंतुमा, अंतुमा, अंतुम, अंतुन्ना, ठीक है। ये छह ज़मीर जो है यू को बताता है, ठीक है। अब चाहे you one male, you two male, you all male, you one female, you two female, you all female, ठीक है। अंता, अंता तू एक मर्द, अंता तू एक मर्द, ठीक है। और अंती उसी के बिलमुकाबिल है तू एक औरत, ठीक है। अंतुमा, अंतुमा जो है कॉमन है, यानी अंतुमा दो मुज़क्कर के लिए भी और दो मुअन्नस के लिए भी, तुम दो मर्द या तुम दो औरतें, अंतुमा कॉमन है। और तुम सब मर्दों के लिए आता है अंतुम, ठीक है, और तुम सब औरतों के लिए आता है अंतुन्ना, ठीक है। ये इंग्लिश का यू को बत, बतलाता है, यू। अब यू में कितने पर्सन आ गए? छह पर्सन आ गए। आप एक मर्द, आप एक औरतें, आप एक मर्द, आप एक औरत, आप दो मर्द, आप दो औरतें, आप सब मर्द, आप सब औरतें, ठीक है। ज़मीर का मीनिंग सब्जेक्ट होता नहीं, ज़मीर प्रोनाउन, ज़मीर प्रोनाउन, ठीक है। Instead of a noun is called a pronoun. अब आते हैं थर्ड पर्सन पे। <clears throat> थर्ड पर्सन में यानी वो एक मर्द हुआ, वो एक मर्द उसी के मुकाबिल है हिया, वो एक औरत, ठीक है। वो एक मर्द के लिए हुआ, वो एक औरत के लिए हिया, और वो दो मर्द के लिए हुमा, और वो दो औरतों के लिए हुमा, ये दोनों कॉमन है। यानी they both for male and female, Huma is used for both male and female for third person, ठीक है, डुअल फॉर्म। हुमा जो है दो मर्द और दो औरतों के लिए इस्तेमाल होता है थर्ड पर्सन में। उसके बाद है वो सब मर्द, ठीक है, तो ये भी थर्ड पर्सन है, मैस्कुलिन और प्लूरल है, वो सब मर्द। इसी की मुअन्नस हो जाएगी हुन्ना, वो सब औरतें, दे ऑल फीमेल, ठीक है, हुन्ना दे ऑल फीमेल, और हुम they all male, male persons. तो यहाँ तक हो गया क्लियर, कोई प्रॉब्लम नहीं इसमें? अगर कोई प्रॉब्लम है इसको यानी पर्सनल प्रोनाउन को समझने में तो फिर बताएं आप, रेज हैंड करें या फिर सवाल करें चैट बॉक्स में। जी हसन अली शेख भाई बोले।
हाँ, सर ये मैं ये बता रहा था कि जो थर्ड पर्सन बताया आपने, थर्ड पर्सन वाला हुम, हुम, हुम और हुन, इन दोनों का डिफरेंस थोड़ा सा और क्लियर कर दीजिए।
हाँ हाँ, हम्म, हाँ देखिए पहले इन थर्ड पर्सन को फिर से समझ लीजिए। थर्ड थर्ड पर्सन में कितने लोग आते हैं, गौर से सुने।
हाँ।
वो, पहले उर्दू में बता रहा हूँ, वो एक मर्द या वो एक औरत, ठीक है, वो दो मर्द या वो दो औरतें, वो सब मर्द या वो सब औरतें, बताएं ये थर्ड पर्सन में आते हैं कि नहीं?
हम्म। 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 हम्म।
ये तमाम जो मैंने बताया, ठीक है।
आते हैं, आते हैं।
अब वो एक मर्द के लिए हुआ, वो एक औरत के लिए हिया, ठीक है, और वो दो मर्द, हाँ वो दो मर्द और वो दो औरत दोनों के लिए हुमा है, ठीक है, और वो सब मर्द के लिए हुम है और वो सब औरतों के लिए हुन्ना है।
हम्म। अच्छा। अच्छा, एक मर्द के लिए, ठीक है। अच्छा। ठीक है, ठीक आ गया, ठीक है।
जी जी क्लियर है?
ठीक है, ठीक। ठीक है, हो गया, ठीक है।
तो अब आगे चलते हैं, तर्जमा को नहीं लेंगे। तर्जमा में अगर कि, किन्हीं को प्रॉब्लम है तो वो चैट बॉक्स में लिखे, आ, मैं बताता चलूंगा। ज़मीर का मीनिंग सब्जेक्ट नहीं, ज़मीर के माना होता है प्रोनाउन, ठीक है। उसके बाद है हाँ माँ और मन, माँ और मन, मन को पहले समझ लें। मन जो है इंसान के लिए इस्तेमाल होता है। पहले मैं इसे बता रहा था, बता रहा था जानदार और गैर जानदार, नहीं नहीं, इसमें लिखा हुआ किताब में नीचे इंस्ट्रक्शन में कहीं पे लिखा हुआ था, मन जो है इंसान के लिए इस्तेमाल होता है, ठीक है। मन से हम इंसान के बारे में सवाल करते हैं और माँ से गैर इंसान के बारे में सवाल करते हैं। क्लियर है? मन के माने कौन, हु, और माँ के माने क्या, व्हाट, ठीक है। मन से इंसान के बारे में सवाल करते हैं और माँ से, मीम अलिफ ज़बर माँ से गैर इंसान के बारे में सवाल करते हैं, ठीक है। उसके बाद है हाँ, मुज़क्कर से मुअन्नस बनाने का तरीका बहुत ही इंपॉर्टेंट है। याद रखें, जब तक अरबी में आपको आ, क्या बोलते हैं, पहले तो मैंने बताया था कि मुअन्नस की कुछ खास अलामतें हैं, तीन अलामतें अभी तक मैं मैंने बताई है, ठीक है। सबसे पहली जो बड़ी, सबसे बड़ी अलामत जो है मुअन्नस होने का, वो अरबी लफ्ज़ के आखिर में गोलता का ऐड होना, यानी गोलता लगा हुआ होना, ये मुअन्नस की सबसे बड़ी अलामत मानकर चले, ठीक है। एक अलामत हो गई। दूसरी अलामत है अलिफ मकसूरा, और याद रखें अलिफ मकसूरा ढूंढेंगे आप तो आपको मिलेगा नहीं, क्योंकि वो या पे खड़ा ज़बर की शक्ल में होता है। उस या पे खड़ा ज़बर, जैसे हुबला, हुबला लिखा हुआ है तो लाम खड़ा ज़बर ला, और लाम के बाद या है, ठीक है, तो लाम पे खड़ा ज़बर है, उसी खड़ा ज़बर का नाम क्या है, अलिफ मकसूरा। अलिफ मकसूरा को आप अलिफ की शक्ल में ढूंढेंगे नहीं मिलेगा, ठीक है, खड़ा ज़बर की शक्ल में मिलेगा, या पर खड़ा ज़बर की शक्ल में अलिफ मकसूरा मिलेगा। तारीफ क्या है, डेफिनेशन क्या है अलिफ मकसूरा की? अलिफ मकसूरा की डेफिनेशन है कि वो अलिफ है जिसे ज़्यादा खींच कर ना पढ़ा जाए, ठीक है। अलिफ मकसूरा वो अलिफ है जिसे ज़्यादा खींच कर ना पढ़ा ना पढ़ी जाए, ठीक है। दो हो गया, एक गोलता मुअन्नस की अलामत, और एक हो गया क्या बोलते हैं अलिफ मकसूरा। एक तीसरी अलामत सुन ले, क्या बोलते हैं, अलिफ ममदूदा। अलिफ मकसूरा का उल्टा है अलिफ ममदूदा। ममदूदा के माना होता है खींचा हुआ या खींच कर पढ़ा जाने वाला, ठीक है। अलिफ ममदूदा वो अलिफ है जिसे थोड़ा खींच कर पढ़ा जाए, ठीक है। जैसे क्या है, हमराउ, फ़अलाउ वगैरह, थोड़ा खींच कर पढ़ा जाए, ठीक है। तो ये तीन अलामत मैंने बताई। गोलता होगा तो मुअन्नस, अलिफ मकसूरा होगा तो मुअन्नस, अलिफ ममदूदा मद की शक्ल में होता है, याद रखेंगे, अलिफ ममदूदा मद की शक्ल में होता है, ठीक है। गोलता या फिर अलिफ मकसूरा या फिर अलिफ ममदूदा है, ये तीन सबसे बड़ी अलामत है किसकी, मुअन्नस होने की। जी तहमीना शेख बोले।
जी हम ये मुअन्नस की जो पहली शक्ल है गोलता ये तो पहचान नहीं पा रहे हम अलिफ मकसूरा अलिफ ममदूदा कैसे पहचानेंगे?
सब आएगा बताएंगे, अभी चूंकि वो आया नहीं है, ठीक है, आता जाएगा सब।
अच्छा आया नहीं।
हाँ अभी गोलता तो आ चुका है ना?
जी।
हाँ ठीक है,
ये मेरी क्लास मिस हो गई थी ना इसलिए उसमें सोचा समझा दिया आपने इसलिए।
हाँ हाँ तो देखें, तो ये तीन अलामत बताई। अच्छा देखिए, किसी रूल्स के आने का ये मतलब नहीं है कि वो रूल्स आया तो क्या बोले बोलते हैं उस का इम्प्लीमेंटेशन फौरन हो जाए, यानी उसी लेसन में हो जाए। ऐसा होता है कि बाज़ दफ़ा बात निकलती है तो रूल्स ऐसे रूल्स आ जाते हैं जो अब तक कवर नहीं हुए, ठीक है, तो वो आएंगे इंशाल्लाह, आज नहीं आया तो कल आएगा, इस किताब में नहीं आएगा तो फिर दूसरे किताब में आएगा, लेकिन आएगा, ठीक है।
तो तीन अलामत मैंने बता दी, सबसे बड़ी अलामत मुअन्नस होने की। जब तक ये तीन किसी नॉन में ना पाई जाए, तब तक उसको आप एज ए क्या बोलते हैं, मेल ट्रीट करेंगे, यानी मुजक्कर मानकर चलेंगे, मुजक्कर मानकर चलेंगे। जी, सुफियान भाई, बोले।
सर ये कौन से एग्जाम्पल हुए कि हुबला फुला जुबला ये अलिफुल मकसूरा है ना सर?
हाँ हाँ ये अलिफ मकसूरा है, ठीक है?
और और सर ये हमराउ जरकाउ ये अलिफुल ममदूदा।
हाँ ये अलिफ ममदूदा है। जी, मैंने बताया अभी। हुबला है, सुगरा है, ये अलिफ मकसूरा की मिसाल है और हमराऊ है, फ़ालाऊ है, ज़रकाऊ है, ठीक है? ये अलिफ ममदूदा की मिसाल है।
थर्ड वन थर्ड की बात क्या बताई है सर आपने?
क्या? अलिफ ममदूदा।
थर्ड क्या बताई है आपने?
पहला गोलता, दूसरा अलिफ मकसूरा, तीसरा अलिफ ममदूदा।
Okay okay sir thank you.
ठीक है। अब देखें, जब तक ये तीन अलामत किसी नॉन के अंदर नहीं पा, पाई जाएगी तब तक उसे मुज़क्कर ही मानकर चलेंगे, ठीक है? और जब इनमें से ती, इन तीन में से ज़रूरी नहीं कि तीनों, तीन में से कोई एक भी किसी के अंदर आ गया तो आप उसे मुअन्नस के हिसाब से लेकर चलेंगे, ठीक है? तो अब देख लें, जैसे मुवज़्ज़फ़तुन है मुवज़्ज़फ़तुन है, जस्ट दिखाते हैं, ठीक है? ये मुवज़्ज़फ़तुन है गोलता के साथ। मुवज़्ज़फ़ुन अगर होगा विदाउट गोलता तो होगा मेल एम्प्लॉई, लेकिन गोलता के साथ अगर होगा तो फीमेल एम्प्लॉई, ठीक है? ये गोलता आ गया तो ये मुअन्नस हो गया। उसके बाद है ये तो हो गया, या फिर ज़रकाऊ आ गया तो मुअन्नस होगा, या फिर हुबला आ गया तो मुअन्नस होगा, ठीक है? या फिर एक और, या फिर कोई ऐसा नाम होना जो औरतों के साथ ही खास हो, हम जानते हैं कि वो औरत ही का नाम हो सकता है तो वो भी मुअन्नस होगा। लाइक अल उम्मु, अल उम्मु के माने माँ होता है, ठीक है? फिर सुआद, सुआद नाम आया है, सुआद मुअन्नस ही का होता है, मुज़क्कर का नाम नहीं होता। लड़के का नाम सुआद नहीं होता है, लड़के का नाम साद होता है, लड़की का नाम सुआद होता है, ठीक है? तो कुछ ऐसे नाम जो मुअन्नस के साथ एकदम ख़ास हो तो वो मुअन्नस होगा, ठीक है? ये तो हो गया। दूसरी बात, वाहिद तस्निया एंड जमा, इन टर्म को अच्छी तरीके से समझ लें। वाहिद यानी एक, और तस्निया यानी दो, और जमा यानी दो से ज्यादा, ठीक है? अब देखें, एक होता है वाहिद मुज़क्कर, ठीक है, यानी वाहिद है और मुज़क्कर है, मेल है, और दूसरा तस्निया मुज़क्कर, यानी मुज़क्कर है और तस्निया है, ठीक है। और तीसरा है जमा मुज़क्कर, यानी मुज़क्कर है और जमा है, ठीक है। इसी तरीका से वाहिद मुअन्नस, एक मुअन्नस, तस्निया मुअन्नस, दो मुअन्नस, दो औरतें, और जमा मुअन्नस, ठीक है। तो वाहिद से तस्निया बनाने का कायदा और वाहिद से जमा बनाने का कायदा और तरीका, ठीक है।
तो वाहिद के आखिर में, वाहिद के आखिर में हम अलिफ नून जोड़ देंगे, वाहिद मुज़क्कर के आखिर में अलिफ नून जोड़ देंगे तो क्या बन जाएगा? तस्निया मुज़क्कर। जैसे यहाँ पे लाइबुन लिखा हुआ है, लाइबुन, ठीक है, तो ये वाहिद है, एक खिलाड़ी। अब इसके आखिर में क्या करेंगे? अलिफ और नून जोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा? लाइबानी, दो खिलाड़ी। तो ये वाहिद मुज़क्कर से तस्निया मुज़क्कर बन गया। और वाहिद मुज़क्कर से जमा मुज़क्कर बनाने का तरीका ये है कि आखिर में वाव नून, आखिर में वाव नून जोड़ दें, ठीक है। जैसे लाइबुन के माना एक खिलाड़ी, अब चंद खिलाड़ी के लिए क्या लाएंगे? लाइबूना, इसी के आखिर में लाइबुन के आखिर में वाव नून जोड़ देंगे तो हो जाएगा लाइबूना, तो हो जाएगा जमा मुज़क्कर। ऐसे ही वाहिद मुअन्नस कारी अतुन, एक कारी, एक पढ़ने वाली, इसके आखिर में क्या लगाएंगे? अलिफ नून लगा देंगे तो क्या हो जाएगा? कारी अतानी, कारी अतानी, ठीक है, तो दो पढ़ने वाली। उसके बाद इसके आखिर में यानी वाहिद मुअन्नस के आखिर में अलिफ और लंबी ता, नॉट गोलता, अलिफ और लंबी ता लगाएंगे तो जमा मुअन्नस बन जाएगा कारी आतुन, बहुत सी पढ़ने वालियां, रीडर्स, ठीक है। तो ये वाहिद मुज़क्कर से तस्निया मुज़क्कर और जमा मुज़क्कर बनाने का तरीका सीख गए, और वाहिद मुअन्नस से तस्निया मुअन्नस और जमा मुअन्नस बनाने का तरीका पता चल गया, ठीक है। और तो इसमें कुछ है नहीं, अगर कोई सवाल हो तो पूछ लें जी। अच्छा, एक बात, सब्जेक्ट एंड प्रेडिकेट, सब्जेक्ट यानी मुब्तदा, प्रेडिकेट यानी खबर। सब्जेक्ट एंड प्रेडिकेट में कंपैटिबिलिटी यानी मुताबिकत होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। सब्जेक्ट एंड प्रेडिकेट में मुताबिकत ज़रूरी है, यानी जैसा जैसा सब्जेक्ट होगा उसी के अकॉर्डिंग हम प्रेडिकेट लाएंगे, जैसा आ, क्या बोलते हैं सब्जेक्ट होगा उसी के अकॉर्डिंग हम प्रेडिकेट लाएंगे यानी खबर लाएंगे, ठीक है। अगर सब्जेक्ट वाहिद मुतकल्लिम होगा तो खबर भी हम हमें वाहिद मुतकल्लिम लाना होगा, अगर मुज़क्कर होगा तो खबर भी वाहिद मुज़क्कर ही लाना होगा, ठीक है। अगर सब्जेक्ट तस्निया मुज़क्कर होगा तो खबर भी तस्निया मुज़क्कर, सब्जेक्ट अगर जमा मुज़क्कर होगा तो खबर भी जमा मुज़क्कर लाएंगे। और इसी तरीका से सब्जेक्ट अगर वाहिद मुअन्नस होगा तो खबर वाहिद मुअन्नस, सब्जेक्ट अगर तस्निया मुज़क्कर यानी दो औरतें तो उसी के अकॉर्डिंग हम प्रेडिकेट यानी खबर लाएंगे दो औरत को बताने वाला, ठीक है।
और उसके बाद अगर जमा मुअन्नस सब्जेक्ट है तो प्रेडिकेट यानी उसकी खबर जमा मुअन्नस ही लाएंगे। इसका खास ख्याल रखना। ऐसा नहीं हो सकता है कि अना तो यहाँ पे अना लिखा हुआ, अना के माना मैं, वाहिद मुतकल्लिम, ठीक है, मेल एंड फीमेल दोनों के लिए इस्तेमाल होता है अना। तो अब अना के साथ लाइबानी हम नहीं ला सकते, अना के साथ लाइबानी नहीं ला सकते, क्योंकि लाइबानी के माना होंगे दो खिलाड़ी और सब्जेक्ट जो है वो वाहिद है, मुज़क्कर है, ठीक है। तो अना लाइबानी कभी भी नहीं सही हो सकता, अना के साथ लाइबुन ही आएगा। जी काशिफ मलिक साहब लोअर हैंड कर दिया जी, बोले जी, माइक ओपन कर दिया आपका।
हेलो।
हाँ
हाँ, ये जो बता रहा था आपने बताया कि ये <clears throat> जैसे ये कारी अतुन ने एक एक के लिए अपन उपयोग, एक के लिए अपन लाते हैं, इस्तेमाल करते हैं, और कारी अतुनी दो के लिए,
हम्म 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 कारी कारी अतानी,
कारी अतानी और कारी अतु,
हम्म कारी आतुन,
कारी आतुन, ये बहुत बहुत के लिए करते हैं, ठीक है,
हम्म हाँ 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 जी ठीक है जी, सही है।
ठीक है, नहीं ठीक है, हाँ हो गया ये, ठीक है।
हाँ तो मैंने ये मैं मैं ये बता रहा था कि सब्जेक्ट,
अच्छा, अब इसके आगे वाली जो बात बता रहे थे ना आप, उसके बारे में मैं पूछ रहा था कि जैसे किसके साथ में क्या आना चाहिए, ये एक बार और क्लियर कर दीजिए जो बता रहे थे आप।
हाँ क्या किसके साथ क्या आना चाहिए मतलब?
ये जैसे ये लाइब लाइबुन, तो ये आना, हाँ हाँ
हाँ हाँ वही बता रहा हूँ, वही बता रहा हूँ, सुनिए फिर से सुने गौर से।
हम्म,
आसान है। सब्जेक्ट पहले आता है, प्रेडिकेट बाद में आता है, ठीक है।
ठीक है।
लेकिन अरबी में एक कायदा ये है कि प्रेडिकेट को भी पहले ला सकते हैं, वो एक अलग बात है, बहुत कॉम्प्लेक्सिटी है उसमें, ठीक है। लेकिन सब्जेक्ट पहले आता है। अब सब्जेक्ट अगर वाहिद मुत, वाहिद वाहिद मुज़क्कर होगा, वाहिद मुज़क्कर होगा तो प्रेडिकेट भी उसी के अकॉर्डिंग वाहिद मुज़क्कर ही लाएंगे। यानी अना है तो लाइबुन ही लाएंगे, लाइबानी नहीं ला सकते, लाइबूना नहीं ला सकते।
हम्म
समझ रहे हैं बात को? जैसा सब सब्जेक्ट वैसा खबर, ठीक है, ये याद रखेंगे।
हम्म
तो उसके बाद है अना मुदर्रिसतुन, अना मेल एंड फीमेल दोनों के लिए इस्तेमाल होता है। उसके बाद नहनु कातिबानी, नहनु के नहनु के माना हम दो या हम सब होता है, मर्द औरत दोन, दोन, दोनों में, ठीक है। तो नहनु के साथ हम कातिबूना भी ला सकते हैं और कातिबानी भी ला सकते हैं, क्योंकि हम जानते हैं नहनु बोथ के लिए भी आता है और ऑल के लिए भी आता है, ठीक है।
ठीक है।
उसके बाद लेकिन हुन्ना अगर आएगा, हुन्ना के माने वो सब औरतें, तो उसके साथ हम तबीबानी नहीं ला सकते, ठीक है। वो सब औरतें, नॉट वो दो औरतें। हुन्ना के साथ क्या लाएंगे? तबीबातुन लाएंगे, हुन्ना के साथ तबीबातुन लाएंगे, ठीक है। यानी मुब्तदा जैसा होगा उसी के अकॉर्डिंग हमें खबर लानी होगी, ठीक है।
उसके बाद है हम्म, हाँ याद रखेंगे गैर अरबी मुल्कों यानी नॉन Arabic कंट्रीज, शहरों यानी सिटीज और देहातों विलेजेस, ठीक है, के नाम पर, नॉन Arabic मुल्क के नाम हो या फिर शहरों के नाम हो या फिर देहातों के नाम पर एक ज़बर या एक पेश आएगा। कोई भी नॉन Arabic कंट्री है या शहर है या फिर देहात का नाम है तो उस पर तनवीन नहीं आएगा, एक ज़बर या एक ज़ेर या एक पेश आएगा, ठीक है। जैसे बांग्लादेश नॉन अरब कंट्री है, बांग्लादेश नॉन अरब कंट्री है, तो इस पे तनवीन नहीं आ सकता, कभी भी आप बांग्लादेशुन नहीं कह सकते, ठीक है, बांग्लादेशुन नहीं कह सकते। वैसे ही कश्मीर, ठीक है, कश्मीरू एक पेश आएगा, दो पेश नहीं आएगा, इस इसका खास ख्याल रखेंगे जी। और तो इसमें कुछ है नहीं। हाँ, हल, हल के माना होता है क्या, ठीक है, हल जो होता है सवाल करने के लिए आता है, इस्तिफहाम कहते हैं। हल बराए इस्तिफहाम या फिर बराए सवाल, हल सवाल के लिए आता है। हल के माना होता है क्या, ठीक है। और एक हमजा इस्तिफहाम यानी हमजा जबर आ, आ के माना भी क्या और हल के माना भी क्या, लेकिन दोनों में कुछ माइनर फर्क है, ठीक है। कहाँ किसका इस्तेमाल होगा वो आगे चल करके हम देखेंगे, ठीक है। लेकिन इतना याद रखें कि हल के माना क्या सवाल है, और इसका जवाब दो तरीके से देते हैं, या तो मुस्बत जवाब या तो मनफी जवाब। मुस्बत जवाब यानी पॉजिटिव रिस्पॉन्स, जैसे आपसे कोई उर्दू में भी सवाल करता है क्या के जरिए से, तो आपका आपका जवाब दो ही तरह से हो सकता है, हाँ या नहीं, ठीक है। तो हल का जवाब दो तरह से होता है, पॉजिटिव रिस्पॉन्स नाम हाँ, और निगेटिव रिस्पॉन्स ला नहीं, ठीक है। इसके बाद इसमें कुछ नहीं बचा। हाँ, माँ, माँ को तो मैं अभी बता बता चुका। नीचे लिखा हुआ है मुदर्रिस यानी टीचर यहाँ तलबा को समझा दें कि बेअक्ल चीजों को पूछने के लिए माँ आता है, जबकि अक्ल वाली चीजों को पूछने के लिए मन आता है। यहाँ पे तो ये लिखा हुआ है इंस्ट्रक्शन में, लेकिन आगे कहीं लिखा हुआ है कि इंसान के लिए मन और गैर इंसान के लिए माँ। जैसे समक के माना मछली, मछली के लिए जब हम सवाल करेंगे माँ हाजा से सवाल करेंगे, मन हाजा नहीं कह सकते, ठीक है। और आदमी के बारे में अगर सवाल करेंगे तो मन से करेंगे, माँ के माना क्या, मन के माना कौन।
उसके बाद हाँ ये ये इंपॉर्टेंट है, इसमें नकीरा एंड इसमें मारिफा।
सर इसको एक बार
जी अहसान अली शेख साहब बोले।
हेलो सर, ये माँ और मन वाला एक बार और क्लियर कर दीजिएगा। इंसान के लिए आता है मन। हेलो।
हाँ, इंसान के बारे में जब स, हाँ इंसान के बारे में जब सवाल करेंगे, इंसान के बारे में जब सवाल करेंगे तो मन के जरिए से करेंगे, ठीक है।
ठीक है ठीक है। और माँ?
और गैर इंसान के बारे में सवाल, गैर इंसान के बारे में सवाल करेंगे तो माँ से सवाल करेंगे। जैसे माँ हाजा, यह क्या है, कोई चीज रखी हुई है उसके बारे में अगर पूछना है तो मन हाजा नहीं पूछ सकते, माँ हाजा यह क्या है, ठीक है। जाहिर है कोई चीज के बारे में हम ये कैसे पूछ सकते हैं यह कौन है, कौन, कौन का तर, कौन जो पूछते हैं इंसान के बारे में पूछते हैं।
ठीक है।
यहाँ पे कौन और क्या है, तो जाहिर है कौन जो है आदमी के लिए इस्तेमाल होता है और क्या चीजों के लिए इस्तेमाल होता है, बस इतनी सी बात है, ठीक है। अब है common noun and proper noun. Common noun को कहते हैं इसमें नकीरा और प्रॉपर नॉन को कहते हैं इसमें मारफा, ठीक है। याद रखेंगे कि इसमें नकीरा यानी आम नाम, किसी चीज का आम नाम होना, कॉमन नॉन, ठीक है। कॉमन नॉन पे यानी इसमें नकीरा पे तनवीन होती है, इसमें नकीरा पे तनवीन होती है। तनवीन यानी दो जबर या दो, दो जेर या दो पेश का नाम तनवीन है। तो कॉमन नॉन पे तनवीन आता है। कलमुन के माना एक कलम या कोई कलम। याद रखेंगे इसमें नकीरा का तर्जमा जब हम करते हैं तो उससे एक या कोई का सेंस निकलता है, एक या कोई का सेंस निकलता है। उसी के हिसाब से आप जब तर्जमा करेंगे, कलमुन के माना एक कलम या कोई कलम, वरकुन के माना एक वरक या कोई वरक, ठीक है। मिबरातुन के माना एक इरेजर या कई इरेजर, या फिर बैतुन के माना एक घर या कोई घर। तो अब एक या कोई के लिए अलग से अरबी कभी नहीं ढूंढना, ऐसा नहीं कि एक आ, किसका तर्जमा हो रहा है, कोई किसका तर्जमा हो रहा है, उसके लिए हम अरबी तलाश रहे हैं, नहीं। एक या कोई इसमें नकीरा यानी कॉमन नाउन का जब हम तर्जमा करते हैं तो उससे एक या कोई का सेंस निकलता है। ये हो गया कॉमन नाउन। उसके बाद प्रॉपर नाउन यानी इसमें मारफा, मारफा, ठीक है। जब हम कॉमन नाउन से प्रॉपर नाउन बनाते हैं यानी इसमें नकीरा से इसमें मारफा बनाते हैं तो क्या करते हैं, इसमें नकीरा की तनवीन को रिमूव कर देते हैं, रिमूव कर देते हैं और उस उसी लफ्ज के शुरू में अलिफ लाम ऐड कर देते हैं, ठीक है। कलमुन इसमें नकीरा था, कॉमन नाउन था और उस पर तनवीन थी, कॉमन नाउन पे तनवीन होता है, और हमको बनाना था इसमें मारफा, उसी लफ्ज से उसी वर्ड से, ठीक है। तो हमने क्या किया, उसकी तनवीन को रिमूव कर दिया, उसके बाद उसके शुरू में अलिफ लाम लगा दिया। याद रखेंगे एक ही सेम वर्ड में, एक ही वर्ड में आ, क्या कहते हैं, अलिफ लाम और तनवीन एट ए टाइम दोनों नहीं आ सकता, दोनों एक दूसरे का जिद है, उल्टा है, ठीक है। ऐसा नहीं हो सकता कि एक ही नाम के शुरू में अलिफ लाम भी लगा हुआ, उसी के नाम के आखिर में तनवीन लगा हुआ, बिल्कुल नहीं हो सकता, क्योंकि अलिफ लाम लगता है तो मारिफा यानी प्रॉपर बनता है, और अलिफ लाम हट करके तनवीन लगता है तो नकरा बनता है, ठीक है। तो अल कलमु हो गया, कलमुन से अल कलमु हो गया पेन, ठीक है, यानी वो पेन जो आपके जहन में है कि हाँ ये स्पेसिफिक पेन है, ठीक है। कलमुन अनस्पेसिफिक पेन और अल कलमु स्पेसिफिक पेन, ठीक है। तो इसमें अब कुछ इस लेसन में कुछ भी नहीं है, बिल्कुल आसान है, सारी चीजें हो गई। अब आगे देखते हैं। हाँ, ये बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको खास ध्यान देकर के सुने। हुरूफ कमरी और हुरूफ शमसी आपने सुना होगा, और इसमें इस इस टॉपिक पे इस इस पे क्या बोलते हैं, पकड़ ना होने की वजह से पढ़ने में, तलफ़्फ़ुज़ में काफ़ी परेशानी होती है लोगों को। क्या पढ़ेंगे, अल दफ्तरू पढ़ेंगे या अद दफ्तरू पढ़ेंगे, अल मिबरातु पढ़ेंगे या अम मिबरातु पढ़ेंगे, ठीक है। ये प्रोनाउंस से रिलेटेड है। अगर इसको हम नहीं सीखेंगे हुरूफ कमरी एंड हुरूफ शमसी को, तो फिर ऐसा मुमकिन नहीं है कि हम एकदम करेक्टली पढ़ लें, ठीक है। नीचे जो लिखा लिखा हुआ इसको पढ़ देते हैं चूंकि बहुत ज़रूरी है। यहाँ तलबा को ये बताया जाए कि अरबी के चौदह हरूफ हरूफ कमरी है। कमर के माना चांद होते हैं, ठीक है। हरूफ कमरी चांद वाले हरूफ, हरूफ कमरी, ठीक है। चौदह हरूफ हरूफ कमरी है जो ये हैं: अलिफ, बा, जीम, हा, ख, आइन, गैन, फा, काफ, काफ, लाम, मीम, वाव, हा, या। ये चौदह हरूफ हरूफ कमरी है, ठीक है। इनमें से इनमें से किसी हर्फ पर, इनमें से किसी हर्फ पर अगर अलिफ लाम लगेगा तो अलिफ लाम का तलफ़्फ़ुज़ किया जाएगा। यानी किसी लफ्ज़ के शुरू में हम जब देखते हैं कि उसका पहला लेटर, वर्ड का पहला लेटर यानी लफ्ज़ का पहला हर्फ क्या है, हुरूफ कमरी के कैटेगरी में से है, और उसके शुरू में हम अलिफ लाम लगा रहे हैं, तो अलिफ और लाम दोनों का तलफ़्फ़ुज़ होगा, प्रोनाउंस होगा, ठीक है। जैसे मिबरातुन देख रहे हैं आप यहाँ पे, मिबरातुन, मिबरातुन देख रहे हैं, अलिफ लाम लगने से पहले देखें, अलिफ लाम को हटा करके देखें, अलिफ लाम के बाद जो पहला लेटर है, पहला हर्फ है, लफ्ज नहीं, लफ्ज पूरा हो गया, अल मिबरातु ये लफ्ज हो गया, ये जो पहला लेटर है अलिफ लाम के बाद मीम है, और मीम किस कैटेगरी में आता है? हुरूफ कमरी की कैटेगरी में आता है, ठीक है। तो अलिफ लाम के जस्ट बाद मीम पहला लेटर आ रहा है जो हुरूफ कमरी की कैटेगरी में से, यही वजह से है कि अलिफ और लाम दोनों का तलफ़्फ़ुज़ यानी प्रोनाउंस होगा, इसी वजह से हम अल मिबरातु बोलते हैं। हमजा का की आवाज भी निकल रही है और लाम की आवाज भी निकल रही है, हमजा लाम जबर अल, अल मिबरातु, ठीक है। यानी हुरूफ कमरी अगर पहला लेटर हो किसी लफ्ज का और उसके शुरू में अलिफ लाम लगा रहे हैं तो अलिफ और लाम दोनों का तलफ़्फ़ुज़ होगा। और अगर हुरूफ शमसी है, और अगर हुरूफ शमसी है पहला लेटर, ठीक है, अलिफ लाम लगाने, अलिफ लाम जिस वक्त लगाने जा रहे हैं, पहला लेटर आपको हुरूफ शमसी मिल रहा है, तो क्या करेंगे कि लाम का तलफ़्फ़ुज़ नहीं होगा, अलिफ का तो तलफ़्फ़ुज़ होगा जो पहला लेटर है, लाम का तलफ़्फ़ुज़ नहीं होगा। और जो थर्ड लेटर है, अलिफ के बाद दूसरा लेटर लाम है, थर्ड लेटर जो है वो कुछ भी हो उस पे तशदीद होगा, हुरूफ शमसी के कैटे, की कैटेगरी में से अगर होगा तो उस पे शद्दा यानी तशदीद होगा, ठीक है, उस पे शद्दा यानी तशदीद होगा। और उस वक्त जो अलिफ है वो उस तीसरे लेटर में मिल जाएगा डायरेक्टली, ठीक है, और लाम रिमूव हो जाएगा, यानी तलफ़्फ़ुज़ से रिमूव हो जाएगा, ठीक है। अब इसे पढ़ रहा हूँ नीचे, हुरूफ शमसी भी चौदह है और वो ये है ता सा दाल दाल रा ज़ा सीन शीन साद ज़ाद ता ज़ा लाम नून। इन पर अलिफ लाम आएगा तो सिर्फ अलिफ का तलफ़्फ़ुज़ होगा, ठीक है, अलिफ का तलफ़्फ़ुज़ होगा, लाम का तलफ़्फ़ुज़ नहीं होगा। जैसे दफ्तरुन, इसी में देख ले सबसे ऊपर वाला जो है दफ्तरुन, ठीक है, दफ्तरुन, अलिफ लाम को हटा करके देखें, पहला लेटर दाल है जो हुरूफ शमसी के कैटेगरी में से है, ठीक है, तो इसी वजह से अलिफ लाम जब हम इस पे लगा दिया तो अलिफ का तो तलफ़्फ़ुज़ हो रहा है लेकिन लाम का तलफ़्फ़ुज़ नहीं हो रहा। और अलिफ देखिए, अलिफ लाम दाल तीन लेटर हो रहा, अलिफ पहले पोजीशन पे, दूसरे पोजीशन पे लाम, तीसरे पोजीशन पे दाल, ठीक है। पहला पोजीशन वाला जो लेटर है वो तीसरे पोजीशन से मिल जाएगा, ठीक है, क्या होगा, मिल जाएगा, और तीसरे लेटर पे तशदीद होगा हमेशा इस इस कंडीशन में। अद-दफ्तरु, ठीक है, लाम है लिखा हुआ लेकिन हम नहीं पढ़ सकते क्योंकि यहाँ पे हुरूफ शमसी है। जी, इसमें कोई अगर सवाल है तो पूछ लें जल्दी से, वरना आगे बढ़ता हूँ। कुछ नहीं है इसमें, बिल्कुल आसान है, फिर रिपीट कभी करा देंगे और खुद से भी पढ़ें, इंशाल्लाह क्लियर होता जाएगा।
जी ये तो आसान है, अभी बताया मुताबिकत सब्जेक्ट एंड प्रेडिकेट में। हाँ अब आ गया सातवां लेसन में है हरूफ जर। हरूफ जर यानी Arabic के प्रीपोजिशन, और यहाँ पे सारे नहीं दिए हुए, चंद दिए हुए, ठीक है। जैसे आला, आला के माना पर, फी, फी के माना में, इला, इला के माना की जानिब या टूवर्ड्स, ठीक है, मिन के माना से, और ली के माना फॉर, बाई के माना, बी के माना साथ या जरिया। जी सुफियान साहब बोले। जी
हाँ, इसमें एक बार धीरे धीरे।
सर ये आप किरातुल वासिया पढ़ाते हैं?
नहीं, Miftahul Arabia.
अच्छा, Miftahul Arabia, अरबी की चाबी।
हाँ
हेलो,
जी
ये मैं ये कह रहा था कि थोड़ा सा जल्दी जल्दी पढ़ा दिया ये ये फी का मतलब मैं, मैं फी का मतलब मैं और अला का मतलब
हाँ हाँ जल्दी ही कर रहा हूँ इस। हाँ हाँ हम्म अला के माना पर, मैं सब बता रहा हूँ बस जल्दी।
पर।
अला के माना पर, फी के माना में, इला के माना की जानिब या टूवर्ड्स, मिन के माना से, ली के माना के लिए, और बी के माना जरिया या साथ, ठीक है। अब याद रखेंगे ये जो हरूफ हरूफ प्रीपोजिशन है, जो अरबी के प्रीपोजिशन है, हरूफ जार है, इसके बाद वाला जो भी इसमें होगा, ठीक है, वो हमेशा जेनेटिव केस में होगा, यानी हालत जर्री में हो, होगी और उस पर जेर ही आएगा, उसके अलावा कुछ नहीं आ सकता, ठीक है। उसके बाद है ये भी वही सेम है, कुछ नहीं। हाँ इससे पहले इस्तेमाल हुआ पर्सनल प्रोनाउन लाइक अंता, अना, नहनु, अंता, अंतुमा, अंतुम, ठीक है, वो पर्सनल प्रोनाउन था और क्या बोलते हैं सेपरेटेड प्रोनाउन था, सेपरेटेड यानी अलग से इस्तेमाल होने वाला। अब यहाँ पे इस लेसन में जो है ये कनेक्टेड ज़मीर है, कनेक्टेड ज़मीर है, ठीक है, यानी लफ्ज़ से और नाम से मिलकर इस्तेमाल हो रहा है, ठीक है। जैसे हु है, हा है, का है, की है, यी है, ना है, ठीक है। हु के माने उसका, उस एक मर्द का, हा के माने उस एक औरत का, का काफ के माने तुझे एक मर्द का, और का, काफ जेर की के माना तू एक औरत का, और या जेर यी का मैं एक मर्द या एक औरत का, ना के माना हमारा, हम हम दो मर्द का या हम दो औरतों का या हम सब मर्द का या हम सब औरतों का, ठीक है। और यहाँ पे जो ये ज़मीरें इस्तेमाल हुई है पसेसिवली, यानी इजाफत के तौर पे, यानी ये जो किताब है ये मुज़ाफ है और हु ज़मीर जो है मुज़ाफ़ है। कि, कोई साथी ने कहा था मैसेज करके कि मुज़ाफ एंड मुज़ाफ़ले को अच्छे से समझा दीजिएगा, तो सुने ध्यान से। मुज़ाफ उस इस्म को कहते हैं जिसकी निस्बत या जिसका ताल्लुक या जिसका लगाव किसी दूसरे इस्म या ज़मीर से बतलाई जाए, ठीक है। मुज़ाफ उस इस्म को कहते हैं जिसका ताल्लुक, निस्बत, जिसकी लगाव किसी दूसरे इस्म या ज़मीर से बतलाई जाए। यहाँ पे देख लें, किताब एक इस्म है, ठीक है, और इसकी इजाफत जो है हु ज़मीर की तरफ कर रहे हैं कि किताब किसकी है, उसकी है, किताबुहु, हु ज़मीर की तरफ कर दिया। अब हु ज़मीर को रिमूव करके मैं इधर कोई नाम इस्तेमाल करता हूँ, किताबु ज़ैदिन, ठीक है, किताबु ज़ैदिन। तो आप कहेंगे कि ज़ैदिन पे ज़ेर क्यों आया? तो मैं पहले बता चुका हूँ कि मुज़ाफ़िले जो होता है जेनेटिव केस में होता है, यानी मुज़ाफ़िले पे ज़ेर आता है, ठीक है। तो फिर आप पूछेंगे कि हु ज़मीर पे ज़ेर क्यों नहीं आया? तो इसलिए नहीं आया कि ये हु ज़मीर जो है मबनी है, मबनी एक टर्म है, एक होता है मोरब, एक होता है मबनी, ठीक है। यानी इस पर शक्ल के एतबार से, दिखने के एतबार से आपको ज़ेर नहीं आ सकता। हाँ, इसकी जो हालत है वो जेनेटिव केस ही है, यानी इसकी जो हालत है हालत जर्री ही है, लेकिन आपको दिखेगा नहीं यहाँ पे। लेकिन अगर नाम आ रहा है तो किताब ज़ैदिन, किताब कासिमीन वगैरह वगैरह, उस पर ज़ेर आ रहा है, ठीक है। ये क्लियर हो गया। और इसमें तो कुछ है नहीं, मन और माँ को बता दिया। कादिमुन के माने आने वाला या फिर आ रहा है, जाहिबुन के माने जाने वाला। ये जो इस तरह का वजन है कादिमुन, जाहिबुन, इस तरह का जो वजन है, इस वजन को कहते हैं इसमें फ़ाइल। इसमें फ़ाइल कादिमुन है या फिर जाहिबुन है या कामिलुन है, ठीक है। ये सब इसमें फ़ाइल का वजन है। इसमें फ़ाइल कहते हैं उस इसम को जो काम करने वाले को बताता है, ठीक है। ये कादिमुन आने वाला, तो ये आना भी तो काम है, जाहिबुन जाने वाला, जाना भी तो काम है, ठीक है। ये इसमें फ़ाइल का वजन है। इसमें फ़ाइल के माना होता है काम करने वाले का नाम, वो इसमें है जो काम करने वाले को बताए, ठीक है। दसवां पे है कंपैरेटिव एडजेक्टिव ऑफ कंपैरिजन, यानी कंपैरेटिव डिग्री, ठीक है। एक होता है सिफत, ठीक है। सिफत आप लोग जानते हैं, एडजेक्टिव, सिंपल सिंपल एडजेक्टिव जानते हैं, लेकिन उससे पहले क्या बताते हैं, मौसूफ। हाँ, एक टर्म सिफत को समझने से पहले मौसूफ समझ लें। मौसूफ उस इस्म को कहते हैं जिसकी बुराई या भलाई बयान की जाए। मौसूफ उस इस्म को कहते हैं जिसकी बुराई या भलाई बयान की जाए, ठीक है। जाहिर है जिसकी बुराई या भलाई बयान करेंगे वो लफ्जों के जरिए से ही करेंगे, तो जो लफ्ज इस्तेमाल करके किसी की बुराई या भलाई की जा रही है उस लफ्ज को सिफत कहेंगे, एडजेक्टिव कहेंगे। जैसे आदमी गोरा है, काला है, तो ये आदमी गोरा है मान लेते हैं, ठीक है। तो इसमें आदमी क्या है, मौसूफ है, और गोरा है ये सिफत है, ठीक है। आदमी काला है, आदमी क्या है, मौसूफ है, इसकी तारीफ या इसकी बुराई की जा रही है तो ये मौसूफ हो गया, और काला होना ये सिफत हो गई, ठीक है। तो सिफत सब लोग जानते हैं, सिंपल एडजेक्टिव।
उसी से बना है इस्म तफजील। इस्म तफजील कहते हैं वो इसमें मुश्तक है, वो इसमें मुश्तक है जो दूसरे के मुकाबला में माना फ़ाइलियत की ज़्यादती बतलाए, ठीक है। ये एक किताबी टर्म है, किताबी डेफिनेशन है, लेकिन आसानी से समझने के लिए इस तरह समझें कि क्या बोलते हैं, adjective of comparison, comparative degree, इसको आप इंग्लिश में भी समझ चुके हैं कि दो चीज़ों या दो पर्सन के क्वालिटी में कंपेयर जिस जिस चीज़ के ज़रिए से हम करते हैं उसको इस्म तफजील कहेंगे, ठीक है, उसको इस्म तफजील कहेंगे, उसको कंपैरेटिव डिग्री कहेंगे। दो चीज़ों के क्वालिटी के दरमियान, ठीक है, या दो आदमी के, दो पर्सन के क्वालिटी गुण के दरमियान हम क्या करेंगे, कंपैरिजन करेंगे, तकाबुल मुकाबला करेंगे, तो जिस लफ्ज़ के ज़रिए से हम कर रहे हैं उसको कंपैरेटिव डिग्री कहेंगे, इस्म तफजील कहेंगे आसान लफ्ज़ में, ठीक है। और ये जो टर्म है इस्म तफजील, ये अफ़अलु के वज़न पर है और इसके आखिर में मिन इस्तेमाल होता है, जैसे असगर मिन, अकबर मिन, ठीक है। उसके बाद है अक्सर मिन, ठीक है। जैसे टॉलर दैन, टॉलर दैन कहते हैं तो दैन लगाते हैं ना, तो दैन का काम ये मिन कर रहा है, ठीक है। स्मॉलर दैन, तो स्मॉलर का सेंस तो ये दे रहा है असगरु, सगीरुन से असगरु, और दैन का माना ये मिन दे रहा है, ठीक है। तो इसमें कुछ भी नहीं है, आप अच्छी तरीके से इसको जानते हैं। ये मिक्स लेसन है, इसमें कुछ नहीं है। इसमें बेसिक कन्वर्सेशन है ट्वेल्व लेसन में, ठीक है। इसमें एक टर्म आया है जो देखने के काबिल है, वो ये है सऊदीयुन हिंदीयुन, दिख रहा है, हिंदीयुन सऊदीयुन, ठीक है। इसको समझने का है। देखिए, मिन ऐन अंत, सवाल है मिन ऐन अंत, आप कहाँ से हैं। तो इसका जवाब दो तरह से दे सकते हैं, दो तरह से दे सकते हैं। जैसे आपसे पूछे कि आप कहाँ से हैं, वेयर आर यू फ्रॉम, ठीक है, तो आप कहेंगे I am from India, ठीक है, I am from India, या फिर इस तरह से भी जवाब कभी दे सकते हैं I am Indian, ठीक है। तो जब I am from India कहेंगे तो अना मिनल हिंदी कहना होगा अरबी में। I am from India यानी मैं हिंदुस्तान से हूँ, भारत से हूँ, उसके लिए अना मिनल हिंदी आएगा, अना मिनल हिंदी, I am from India. लेकिन I am Indian की अरबी है अना हिंदीयुन, ठीक है। ये जो हिंदीयुन के आखिर में या है, इस या को बोलते हैं या निस्बती, ठीक है। और सऊदीयुन के माने सऊदी का रहने वाला, ऐसे ही गयावीयुन गया का रहने वाला, मिस्रीयुन मिस्र का रहने वाला, पाकिस्तानीयुन पाकिस्तान का रहने वाला। तो ये जो आखिर में या आ रहा है ये निस्बत को बताता है कि कहाँ से बिलोंग करता है, ठीक है। तो अना हिंदीयुन, हिंदीयुन के माना हिंदुस्तान का रहने वाला, भारत का रहने वाला, भारतीय। सऊदी सऊदीयुन के माना सऊदी का रहने वाला। जी, कोई अगर सवाल हो तो पूछते जाएं, लिख भी सकते हैं चैट बॉक्स में, इसमें कुछ नहीं है। हम्म, अय्यू इस्तेमाल हुआ था। अय्यू के माना कौन सा या कौन सी, अय्यू के माना कौन सा या कौन सी। और ये अय्यू जो है एज ए मुजाफ इस्तेमाल होता है, एज ए मुजाफ इस्तेमाल होता है, ठीक है। और अय्यू के जस्ट बाद वाला जो पार्ट है, जैसे दीनुन है या फिर तिलमीजुन है या फिर शहरुन है या फिर मदीनतुन है, मजहब, शागिर्द, महीना, शहर, ये जो है ये क्या हो जाएगा, मुजाफ इलैह हो जाएगा। अय्यू मुजाफ और इसके बाद वाला जो है लफ्ज वो मुजाफ इलैह हो जाएगा। और मुजाफ इलैह हमेशा मजरूर होता है, यानी उस पर जेर होता है, ठीक है। अय्यू के माना कौन सा या कौन सी। और अय्यू की जहां तक बहस है ग्रामर में तो बहुत ही पेचीदा बहस है, इसीलिए इसको एकदम सिंपल में बता करके क्लियर कर कर दिया। और वैसे भी इस किताब में मेनली जो फोकस है वो ग्रामर पर नहीं है, हल्का हल्का धीरे धीरे ग्रामर करीब किया जा रहा जहन से, वो अलग बात है, लेकिन मेन फोकस ग्रामर पे नहीं है, ठीक है। अय्यू मुजाफ होकर इस्तेमाल हो रहा है और दीन मुजाफिले, अय्यू दीन, ये दोनों मिलकर मुजाफ एंड मुजाफिले मिलकर सिर्फ सब्जेक्ट बना और उसके लिए अलग से प्रेडिकेट हक्कुन लाना पड़ा, नाजिहुन लाया और हाजा लाया, जमीलतुन लाया, ठीक है। मुजाफ एंड मुजाफिले मिलकर के कंप्लीट सेंटेंस नहीं बना करता, बल्कि इनकम्प्लीट सेंटेंस होता है। इसके बाद क्या है, हम्म, हकीबत तिलमीजी, ये वही मुजाफ एंड मुजाफिले, दो नॉन को जोड़ देना पसेसिवली यानी इजाफत के तौर पे, ठीक है, मुजाफ एंड मुजाफिले के तौर पे जोड़ देना। हकीबत उनके माना एक बैग, तिलमीज उनके माना एक शागिर्द, और इन दोनों को मुजाफ एंड मुजाफिले वाला स्ट्रक्चर में ढालना है, बदलना है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, हकीबत तिलमीजी, शागिर्द का बैग।
तो इसमें भी कुछ नहीं है, बिल्कुल समझा हुआ है, सब आसान है। और Revision में यही पॉसिबल है, ये ये बिल्कुल पॉसिबल नहीं है कि एक घंटे में सारे का तर्जमा रिपीट करें। हाँ तर्जमा के लिए आप को जहाँ भी परेशानी है वो आप लिख करके पूछ सकते हैं, लिखेंगे मैं बताता चलूंगा। ये मुज़ाफ़ एंड मुज़ाफ़ पे बनेगा अल्लाह की किताब, किताबुल्लाही, गन्ने का खेत, हक़लुल क़स्बी। अब तो कुछ रहा नहीं यहाँ पे, लास्ट यहीं तक लेसन हुआ था। अदरसुल खामिसा अशारा में पंद्रहवा लेसन में मुज़ाफ़ एंड मुज़ाफ़ इलैह का इस्तेमाल हुआ है कंप्लीट सेंटेंस में, ठीक है। और इससे पहले जो लेसन था गुजरा है उसमें इनकम्प्लीट सेंटेंस था। ये देखिए किताबुल्लाही, लफ्ज़ किताब जो है ये मुज़ाफ़ है, लफ्ज़ अल्लाह जो है मुज़ाफ़ इलैह है, ठीक है। और मुज़ाफ़ एंड मुज़ाफ़ इलैह का जब तर्जमा करते हैं तो बीच में का के की का तर्जमा आता है, जैसे इंग्लिश में ऑफ का तर्जमा आता है, ठीक है। किताबुल्लाही अल्लाह की किताब, का के की में से की आया, ठीक है, मुज़क्कर एंड मुअन्नस के एतबार से आता है। किताबुल्लाही अल्लाह की किताब, तो किताब मुज़ाफ़ हो गया और लफ्ज़ अल्लाह मुज़ाफ़ इलैह हो गया। मुज़ाफ़ एंड मुज़ाफ़ इलैह मिलकर कभी भी कंप्लीट सेंटेंस नहीं बना करता, ये दोनों मिलकर सिर्फ सब्जेक्ट बना है। किताबुल्लाही अल्लाह की किताब, कोई खबर कुछ नहीं, ठीक है। आखिर में खबर लाया, प्रेडिकेट लाया खालिदुन। खालिदुन के माना होता है दायमी, हमेशा रहने वाली, इटर्नल। अल्लाह की किताब दायमी है, हमेशा रहने वाली है। जी हो गया अल्हम्दुलिल्लाह क्लियर। कोई सवाल है तो सवाल जवाब कर लें, और कोई वर्ड मीनिंग अगर नहीं समझ में आया हो तो पूछ लें। लेसन कंप्लीट हो गया।
सर इसमें थोड़ा सा और पूछना है।
साथ किस में?
हेलो, ये ये जो मुजाफ और मुजाफिल है आपने जो बताया, इसको इंग्लिश में थोड़ा सा आप बताएंगे?
हाँ जी बोले। हम्म
मुजाफ और मुजाफिल है।
हम्म मुज़ाफ एंड मुज़ाफ़ इलैह, मुज़ाफ एंड मुज़ाफ इलैह जब मिलता है तो उसको कहते हैं
सब्जेक्ट बनता हो तो वो तो सब्जेक्ट बन, हाँ नहीं लेकिन
नहीं नहीं हाँ सब्जेक्ट बनता है। मुज़ाफ एंड मुज़ा, जी सुने, मुज़ाफ सुन ले मेरी बात।
इसमें
मुज़ाफ एंड मुज़ाफ इलैह जब दोनों मिलता है तो मिलने के प्रोसेस को कहते हैं इज़ाफ़त, पसेशन, ठीक है।
हम्म,
पसेसिव प्रोनाउन सुना होगा, और पसेशन मतलब किसी की निस्बत किसी की तरफ करना है, जैसे इंग्लिश में ऑफ इस्तेमाल करते हैं, ठीक है।
अच्छा अच्छा।
जैसे मान लेते हैं किताबु कासिमिन, कासिम की किताब, तो इंग्लिश में क्या आएगा?
हम्म।
The book of Qasim, of आएगा, the book of Qasim.
ठीक है, of आएगा।
इसको आप जब the book of Qasim को आप जब समझ लिए तो आसानी से समझ में आ जाएगा मुज़ाफ एंड मुज़ाफ इलैह।
ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है।
जी
ओके सर आगे।
जी, सवाल जवाब कर लें और साथी लोग सवाल जवाब कर लें। अब तक जित जितना भी Revision कराया है, इसलिए कि पूरे लेसन का एक घंटे में तर्जमा पॉसिबल नहीं है। तर्जमे की वही सूरत है कि जिनको जहाँ परेशानी हो वो लिख करके पूछें। पर्सनली भी व्हाट्सएप पे पूछ सकते हैं, ऐसा नहीं है कि मैं नहीं बता सकता हूँ, लेकिन हाँ ख्याल रखें, टाइम का ख्याल रख करके पूछें तो इंशाल्लाह बता दूंगा। यहाँ भी पूछ सकते हैं चैट बॉक्स में, कोई ऐसे अल्फाज जो आपको इन पंद्रह लेसन में गुजरे हो जो आपको समझ में नहीं आ रहा हो तो आप पूछ सकते हैं। जी जीशान भाई।
सर ये थोड़ा सा एक प्रश्न मेरा अलग है, तो कुछ हटके है थोड़ा सा। ये जो बुक्स ये जो बुक्स आपने जिसमें से पढ़ाया है, ये मार्केट में मिलेगी क्या?
हाँ बोल रहे। हम्म हाँ मिल जाएगी।
अच्छा।
हम्म, का, आप कहाँ के रहने वाले हैं?
ये देवास इंदौर के पास में।
अच्छा, इंदौर के पास तो आसपास आपके मदारिस वगैरह होंगे, मकतबा होगा तो मिल जाएगा।
अच्छा अच्छा।
नहीं तो फिर आप दिल्ली से मंगा सकते हैं, देवबंद से मंगा सकते हैं, लखनऊ से मंगा सकते हैं, पटना से मंगा सकते हैं, कहीं से भी मंगा सकते हैं।
ठीक। नहीं जैसे जैसे आ, ये जैसे मान लो आपके पास में अगर हम अमाउंट भेज देते हैं तो वहाँ से आप भेज देंगे, मतलब वो कर देंगे क्या पार्सल?
नहीं नहीं नहीं, हम हम सेल नहीं, नहीं करते हैं, फिर परेशानी हो जाएगी।
अच्छा अच्छा।
जी ऑनलाइन मिल जाएगा इंशाल्लाह।
चलो ठीक है।
जी
अच्छा नहीं सर, वो ऑनलाइन में क्या है कि वो किताब का सही तो बताते नहीं आती तो फिर दूसरी किताब आ जाती है।
नहीं नहीं, वो बात नहीं है। आप जो जो किताब मुझ मुझसे रिलेटेड है आप उसका नाम पूछ ले, मैं लिख करके दे दूंगा, आप वही नाम बताएंगे, कैसे गलत हो जाएगा।
हाँ ठीक ठीक है ठीक है ठीक।
ठीक है, मकतबे वाले को आप फोन करें, व्हाट्सअप कर दे कि ये ये किताब चाहिए। और उससे उससे आसान तरीका ये है कि फ्रंट पेज का आप स्क्रीनशॉट ले लें, स्क्रीनशॉट लेकर के मकतबे वाले को व्हाट्सअप कर दें और पैसा पेड कर दें, ऑनलाइन हो जाएगा, बहुत आसान है।
ठीक है ठीक। हाँ ठीक। ठीक है ठीक है ठीक है। ठीक है ठीक ठीक।
जी, और लोग सवाल करना चाहते हैं तो करें। कौन है? अमीन शेख साहब बोले, बोलिए।
हाँ अस्सलाम वालेकुम। ये हम हम किसी भी अगर कोई इंसान अगर हज करके आए तो उससे हाजी बोलते हैं, और ज्यादा हज अगर हुआ तो उसको अल अल हज जी के बदले अल हाजी क्यों नहीं बोलते?
वालेकुम सलाम। हम्म
अल हाज बोलते हैं उसको।
आवाज आपकी नहीं, आपकी आवाज क्लियर नहीं समझ पा रहा हूँ।
हेलो, जरा रेंज का प्रॉब्लम।
हाँ बोले।
अगर कोई इंसान हज करके आए तो उसको हाजी हाजी बोल रहे हैं, हाजी बोलते हैं हम। और अगर ज्यादा हज करके एक हज करके आए तो हाजी बोलते हैं, और अगर ज्यादा हज करके आए तो उसको अल हाज अल हाज क्यों बोलते हैं उसका?
हाँ हाँ,
हाजी अल हाजी क्यों नहीं बोलते बोले? अलिफ लाम अगर लगा।
नहीं पता ये,
हाँ।
नहीं पता वो क्या बोलते हैं, क्यों?
नहीं अलिफ लाम बोल लगता ना उसका अल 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 लगने बाद अल हाज होता ना क्यों?
हाँ, कुछ लोग हाजी लगाते हैं, कुछ लोग अलहाज लगाते हैं, क्या मसला है इसके बारे में?
नहीं ज्यादा हाजी ज्यादा अगर ज्यादा हज करके आए तो उसको अल हाज ऐसा बोलते हैं ना उसको।
जी नहीं, इसके बारे में मुझे पता नहीं। जी कुछ होगा रीजन।
नहीं नहीं वही बोल रहा था अगर एक हज करके आए तो हज हम्म, अच्छा ठीक।
जी जी और कोई? मुल्तजिम भाई आप बोलें। शाहनाज जहां आपको अनम्यूट किया।
हाँ सर, मैं थोड़ा सा ये बात पूछ रहा था इसी के बारे में
जी जी
कि ये जो किताब है, ऐसी ऐसी ही किताब इससे इससे मिलती जुलती किताब और और कौन सी किताब है वो भी आप
हम्म
वो गायब हो गया।
के बारे में थोड़ी जानकारी बता दें तो अच्छा है।
बाकी लोग माइक बंद कर लें, डिस्टर्ब हो रहा है। हाँ क्या बोल रहे थे, फिर से बोले, नहीं समझ पाया। मौका सभी को दे पूछने का। जी रोजीना कौन है?
नहीं सर, कोई डाउट नहीं, सब अच्छे से समझ रहा है।
अच्छा ठीक है। इमरान खान भाई।
जी ये किताउल महबरत इसका क्या मतलब होगा उर्दू तर्जुमा?
हाँ, गिताउल मिहबरती के माना, गिता के माना होते ढक्कन, ठीक है, और मिहबरती के माना इंक पॉट।
हम्म,
याद रखेंगे, हिबरुन के माना रोशनाई यानी इंक जो लिक्विड होता है, लेकिन मिहबरतुन के माना इंक पॉट यानी जिसमें इंक रखा जाता है, मिहबरतुन पॉट, ठीक है, पॉट के माना डब्बा, और उसका ढक्कन होता है जाहिर है। गिताउल मिहबरती पॉट का डब्बा यानी इंक पॉट का डब्बा, गिता के माना ढक्कन, डब्बा मैं कह रहा हूँ सॉरी, ठीक है, गिता के माना ढक्कन। फरहीन खान, एक दो मिनट देख लेते हैं, उसके बाद फिर क्लास एंड कर देंगे। गिताउल मिबरातुन, इसकी उर्दू मिबरातुन के माना होंगे क्या बोलते हैं, इरेजर, पेंसिल इरेजर, और गिताउन के माने ढक्कन।
एक दो मिनट देख लेते हैं। मतलूब सलीम भाई।
वालेकुम शहनाज बोल रही हूँ।
वालेकुम सलाम। जी।
ये मैं चाह रही थी कि फर्स्ट लेसन से हमें इसकी पीडीएफ भेज दीजिए, हमें आगे का बहुत आगे का पढ़ा जा रहा है।
क्या ट्रांसलेशन?
फर्स्ट का तो पढ़, मतलब फर्स्ट लेसन के भेज दीजिए पीडीएफ, तो हम उसे याद कर लें।
हाँ। अच्छा।
ये बहुत आगे का है।
देखिए नहीं, पीडीएफ तो भेज चुके हैं, ठीक है, उसको आप पढ़ें, आगे का भी पढ़ें, चाहे समझ में आए या ना आए, ठीक है, उसके जो इम्पोर्टेंट वर्ड्स है जो है किताब के एंड पे दिए हुआ है, ठीक है, आप उसको देखा करें, और नहीं तो फिर पिछला Revision करें, यही सूरत है।
जी।
दो चीज़ है, अगर अगर कुछ सॉल्व नहीं भी होता है तो कम से कम जिसको बोलते हैं ज़बानी तौर पे देख करके पढ़ना, वो भी सीखने की चीज़ है, उसमें बहुत गलती होती है लोगों से।
जी।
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 जी, और किन्हीं का अगर सवाल है तो पूछें। अमीन शेख साहब, सवाल बिल्कुल एकदम कोई भी सभी से कह रहे हैं, सवाल बिल्कुल दिल खोल कर करें, जो भी रिलेटेड सवाल, ठीक है।
नहीं सब नहीं नहीं सब सब समझ में आ रहा है लेकिन थोड़ा वो वर्ड का मीनिंग थोड़ा वो थोड़ा उसको वो थोड़ा ही हो रहा है।
हाँ हाँ, सबको वर्ड मीनिंग में प्रॉब्लम हो रहा है, तो उसकी वही सूरत है कि जो रिपीटेड लेसन है, जो हो चुका है, उसे रिकॉर्डिंग सुने।
हम्म,
और सबसे बेहतर तरीका, अब पंद्रह लेसन हो चुके हैं, ठीक है, Revision भी हो चुका है, तो शुरू लेसन आप खोलें, पीडीएफ खोलें, उसके बाद फिर क्या करें, हूबहू जो चीज लिखा हुआ है उसी को पहले कॉपी करें, ठीक है, और उसका जगह छोड़ दें, मीनिंग का जगह छोड़ दें, उसके नीचे मीनिंग लिखें, याद है तो लिखें, नहीं तो फिर आगे बढ़े, दूसरे का देखें, अगर दूसरे का याद है तो ठीक है लिखें, नहीं तो फिर तीसरे का।
हम्म, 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 हम्म,
इस तरह से हो सकता है कि आप मान लेते हैं बीस नॉन अगर उसमें इस्तेमाल हुए एक लेसन में, तो अगर सभी को आप देखेंगे तो मुमकिन नहीं है कि मिनिमम पांच के आपको याद ना हो।
अच्छा। हम्म। हाँ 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 जी बिल्कुल सही है।
तो डेली डेली बे हाँ डेली बेसिस पे लिखना और पढ़ना एकदम जरूरी है, बगैर लिखे तो कोई चारा ही नहीं, सिर्फ जबानी तौर से पढ़ने से फायदा नहीं होगा, ये मेरा अपना मानना है, ठीक है।
हाँ हाँ
तो उसे देख देख करके लिखें, जो इबारत यानी टेक्स्ट लिखा हुआ है उसको कॉपी करें और थोड़ा जगह छोड़ दें उसका मीनिंग लिखने के लिए।
हम्म, हम्म, हम्म,
अगर याद है तो फौरन लिख लें, अगर आपको आ, क्या कहते हैं उर्दू में याद है तो उर्दू में, बगल में इंग्लिश अगर याद है, ठीक है, तो इंग्लिश में भी लिख दें, अगर नहीं याद है तो सिर्फ उर्दू में लिखें, ठीक है।
हम्म,
इस तरह से करेंगे ना तो इंशाल्लाह बहुत फायदा होगा। लेकिन अगर कलम कॉपी में ज़रा भी टच नहीं करेंगे और ज़रा भी स्टार्ट नहीं करेंगे तो फिर बहुत मुश्किल है।
जी
सुन करके सब कुछ नहीं हो जाता है, कुछ लिखना भी पड़ता है।
हाँ दिन में कम से कम से एक दो घंटा तो दिन में कम से कम से हाँ दिन में एक कम से कम एक दो घंटा तो टाइम निकालना पड़ेगा कम से कम ऐसा इसलिए।
नहीं नहीं, बहुत ज्यादा बोल दिया। आधा घंटा भी अगर खुलूस के साथ इंटेंशनली लगा दीजिएगा तो इंशाल्लाह बेहतर रहेगा। शुरू शुरू आधा घंटा एकदम पूरी तवज्जो के साथ।
जी जी जी। हाँ हाँ अच्छा अच्छा। हाँ हाँ जी ठीक है।
ठीक है
हाँ।
जी। अहसान अली शेख साहब बस आप बोलें, उसके बाद फिर क्लास एंड कर देता हूँ।
हाँ सर, मैं थोड़ा सा एक अहम मशवरा देना चाह रहा था कि जो जैसे आप कल क्या पढ़ाएंगे इसके बारे में थोड़ा सा आज जानकारी हो जाए कि रिपीट कराएंगे या कौन सा लेसन पढ़ाएंगे, तो हमको थोड़ा सा उस पर थोड़ी पूर्व तैयारी कर लेते हैं।
जी। हम्म। अच्छा, तो पंद्रह लेसन देखिए, पंद्रह लेसन हो चुका है और डे, डेली डे, डेली जो लाइव क्लास में रह रहे हैं उन्हें तो खुद पता है कि कौन सा लेसन चल रहा है और इसके बाद कौन सा लेसन शुरू होने वाला है, तो खुद से भी आप खोल करके देखेंगे तो बिल्कुल समझ में आएगा।
हाँ कल। ठीक है। ठीक है ठीक ठीक है ठीक है।
आज बता देता हूँ, कल सोलहवा लेसन होगा, अशरा, पेज नंबर फिफ्टी फिफ्टी थ्री।
कल सोलवा लेसन, ठीक है। ठीक है।
चाहे एक लफ्ज ना समझ में आए, खुद से इस पूरे लेसन को पढ़कर आना ये जरूरी है।
ठीक ठीक है ठीक।
ठीक है, जब तलब होगी तो इंशाल्लाह फायदा होगा।
हाँ ठीक है, आगे सुन।
चाहे एक अक्षर नहीं समझ में आए लेकिन फिर भी हम इस पे दस मिनट सर्फ करके आएंगे।
ठीक है। हाँ।
ठीक है, और एकदम एक एक लफ्ज को पढ़ करके, और ऐसा मुमकिन नहीं है कि कुछ भी ना आए, आएगा ही आएगा।
नहीं नहीं आता है, नहीं समझ में तो आता हम्म। आएगा।
जी ठीक है, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह।
ठीक है।
एंड।